हेलो फ्रेंड्स, वेलकूम जगेंड इन माई यूटू केरनल लक्षियान, आज की इस वीडियो में आपको क्रास 9 का चैप्टर 15 प्रविटी, एक्सराइज 15.1 करने जा रहा हूं, यहाँ पर हम पहले, पहला कोशन लेने हैं, इस कोशन में क्या बोल रहा है, देखिए, यहाँ पर आपको फाइंड करना है कि इसकी क्या प्रविटी है, कि वो बाउन्डरी हिट ना करे, यहाँ पर हमें पूछ रहा है कि इसकी प्रविटी आपको बताने हैं, कि वो बाउन्डरी हिट ना कर सके, तो हम जानते हैं, प्रविटी में एक ही फिर्मला होता है, जो इंपोर्टेंट है, वो क्या है, प्रविटी का फिर्मला क्या होता है, तोटल फैवरेबल आउटकम अब उन में क्या होता है तोटल नंबर ओफ तोटल नंबर ओफ पोसिवल आउटकम तो फ्रेंड्स हम प्रॉबिलिटि में किसी इवेंट का प्रोबिलिटि लिखाने का फोरणा जानते हैं वो क्या होता है दिखेए टोटल फैवरेबल आउटकम अब वहना क्या होता है टोटल नंबर ओफ पोसिवल आउटकम मतलब जिसके बारे में question में पूछा जा रहा है वो उपर लिखना है इसा लिखना है question में यहाँ पर हमें क्या पूछ रहा है हमें probability बताना है कि she did not hit a boundary तो हमें यह सबसे पर यह find 10 है कि boundary कितनी बार hit नहीं करवाएगी या नहीं करी है उसको तो उपर लिखना है और नीचे हमें लिखना है total possible outcome मतलब यहाँ पर total possible outcome कितना है 30 है और यहाँ पर यह 6 दिया हुआ है यहाँ पर यह boundary हीट करी है तो हमें सबसे पर लिखना है कि boundary कितनी बार hit नहीं करी है तो यहाँ पर देखिए C hits boundary 6 time यहाँ आप लिखना कि दिखाएए C did not C did not hits boundary वो कितनी बार है 30 minus 6 आएगा ना total ball कितना प्लिक यह उसमें 30 और 30 में से 6 में उसमें boundary लगाई है तो कितने में boundary नहीं लगी है 30 में से 6 कि 24 बार में उसमें boundary नहीं लगाई है तो friends यहाँ पर अब हम probability find कर सकते है कि C did not hit a boundary यहाँ पर अब लिख सकते हैं यहाँ पर probability that C did not C did not hits boundary जो question पूछ रहा है आपको यहाँ पर लिखना पड़ेगा C did not hit boundary कितनी बार बार नहीं लगाई है 24 दो उपर आएगा 24 और total favorable outcome कितना है 30 तो आपर यह कितना आया 30 इसको काड़ेगे दे कितना आएगा 64 दो 24 65 दो 30 तो इसका probability का answer कितना आएगा 4 by 5 मतब probability that C did not C did not hits boundary probability that C did not hits boundary तो वो कितना answer आएगा है इसका 4 by 5 आसा करता हूँ यह question आपको समझ में आएगा इसके जो और question है आपको मेरे YouTube channel पर upload मिलेंगे तो उनको आप जाके देख सकते हैं Thank you very much